आज हमने अपने विभाग की संबंधित बैठक रखी है, जिसमें उत्तर प्रदेश जो हिमाचल पूरे भारतवर्ष का सबसे बड़ा आपका प्रदेश है, उसमें किस तरीके से हमारा एजुकेशन आगे बढ़ रही है, वहाँ की जो बेस्ट प्रैक्टिसेस है उसको हम कैसे प्रदेश में लाए और यहाँ की जो एक अच्छी शिक्षा की जगत में अच्छे कार्य हुए हिमाचल प्रदेश के, उसके बारे में परस्पर वहाँ के माननीय मुख्यमंत्री योगी जी से चर्चा हुई और इससे संबंधित आज हमने बैठक रखी है, जिसमें इसके अलावा जो गुणात्मक शिक्षा के प्रति हमारी सरकार वचनबद्ध है, इसके बारे में विस्तार से चर्चा होगी और इस कार्यक्रम के बाद हम वहीं जाएंगे और मैं इसके बारे में अलग से आपको सारी जानकारी दूंगा।
अच्छा, ये योगी जी से जाकर के मिले वहां के हिमाचल के शिक्षा मंत्री। खबर मैं आपको दे रहा था तो यहाँ विजय जी बोले तो अच्छी बात है, अच्छी तो बात है कि किसी के अच्छे से सीखो, लेकिन भाई योगी जी की तारीफ करना बैन है कांग्रेस में।
सीख रहे हैं। हाँ वो भी ठीक है, लेकिन अच्छी बात यदि कोई सरकार कर रही है और उनके मंत्री को लग रहा है तो इसको स्वीकार करने में क्या है, उससे हिमाचल ही तो बेहतर होगा और कांग्रेस का पॉइंट भी बढ़ेगा कांग्रेस की सरकार का।
आप अब कहाँ का पता दीजिए जहां इनको बताना है जाके।
अब इनको तो दोनों ठीक है, ये वो भी ठीक है और ये भी ठीक है, तो उसमें
नहीं नहीं, यदि योगी सरकार कुछ अच्छा काम कर रही, हाँ वो ठीक है बात, उन,
अरे सर कांग्रेस यही नहीं पचा पाई कि योगी
अच्छा, हम कह रहे हैं कि
उनकी बात पर मैं नहीं कह रहा मैं, लेकिन मैं कह रहा हूँ
विक्रमादित्य की डांट लगा दी गई दिल्ली बुला करके,
बुलाकर अब इनको क्या होगा,
इनके साथ क्या होगा? ये तो योगी जी
रोहित जी के
वो तो कांग्रेस जाने।
से मिले हैं।
मेरा केवल इतना सा बात कहना था कि योगी सरकार अगर अच्छा काम कर रही है और उनका मंत्री मान रहा है और कुछ अच्छा काम हिमाचल में भी होता है तो इसमें क्या बुराई है, ये मैं कह रहा हूँ।
ये
बाकी उनका पॉलिटिकल रिपरकशन क्या होगा ये तो वो खुद जानेंगे।
नहीं, लेकिन सर इसमें बुराई वाला मसला ही नहीं है।
क्या होगा वही तो जानना है।
हाँ
भाई विक्रमादित्य सिंह की डांट क्यों पड़ी? इसलिए थोड़ी ना पड़ी कि name plate लगाने को कह दी, डांट इसलिए पड़ी कि तुमने योगी जी के नाम क्यों ले लिया।
हाँ,
अब Rohit Thakur भी वही काम कर रहे हैं, तो ये इस तो सर यही बात तो कहना है।
हाँ तो उनको भी डांट पड़ेगी। नहीं नहीं, मैं तो ये कह रहा हूँ कि वो जो कह रहे हैं कि कोई अच्छी चीज हुई है उसको लेना है, इसमें क्या बुरा है?
नहीं, अच्छी चीज तो हुई ही है, लेकिन उसको स्वीकार नहीं करना है।
हाँ,
कांग्रेस कैसे स्वीकार कर लेगी कि yogi adityanath या नरेंद्र मोदी कुछ अच्छा काम कर रहे हैं?
और इनसे कहेगी तुमको शिक्षा का मॉडल समझने के लिए यूपी मिला था, किसी और राज्य में जाके सीख लेते।
दोनों अलग अलग बातें, मैं तो कह ही रहा हूँ।
देखिए ये इसका ये इसका एक सीरियस गंभीर निष्कर्ष यह है कि कांग्रेस का नेतृत्व भले ऊपर से दबाव में कुछ भी कर दे, लेकिन अंदर ही अंदर कांग्रेस के अंदर भी भारतीय जनता पार्टी में चाहे योगी सरकार हो मोदी सरकार है, उसका समर्थन है और जो खुल करके धीरे धीरे बाहर निकला है। पहले भी निकला था लेकिन बीच में दबाव के कारण वो चीजें हो गई थी।
ये भी थोड़ा ज्यादा है, कांग्रेसी लोग समर्थन करेंगे अंदर से।
देखिए ऐसा है कि जब केरल के वो तो कम्युनिस्टों ने केरल केरल के केरल के एक मंत्री ने बयान दे दिया कि नरेंद्र मोदी के
इसी हिमाचल में किया था ना सर राज्यसभा चुनाव में
छह विधायक।
छह विधायकों ने समर्थन दे दिया था ना, बेचारे राज्यसभा जा जाते रह गए।
तो
हाँ, हिमाचल वाले राज्यसभा के चुनाव में।
अभिषेक मनु सिंघवी इसी राज्यसभा के चुनाव में दे दिया था
वो तो दूसरी बात, वो,
वो तो
समर्थन ना।
वो
ये तो चलता रहता है ना। अभी अभी तो बीजेपी के लीडर कांग्रेस में गए, कल कांग्रेस को बीजेपी को झटका देकर।
सवाल सर एक लाइन का ये, हिमाचल प्रदेश के कांग्रेस मंत्रियों को बीजेपी की yogi adityanath की सरकार क्यों पसंद आ रही है?
इस, इसलिए कि
अच्छा काम कर रही है।
सर मुझे
हिमाचल प्रदेश का वातावरण उनको ऐसा लग रहा है कि जनता के अंदर जो है ये भाव आया होगा, कार्यकर्ताओं ने कहा होगा कि जरा देखिए हमारे यहाँ एक गड़बड़ी है, जरा वहाँ का भी समझिए, और वो बताया होगा हिमाचल के लोग अच्छे लोग हैं, उनको समझ में आया कि भैया है तो बोलो।
हम्म।
अब इस समय कांग्रेस क्या करती है ये अलग मायने है,
चलिए
मुझे तो लग रहा है सर मध्य प्रदेश का ही रिपीट ना हो।
लेकिन एक वातावरण ऐसा होना चाहिए देश में कि किसी भी राज्य में कोई अच्छा काम हो तो <clears throat> लग सकती है।
इनकी डांट लगेगी,
इस
लग सकती है।
लेकिन एक लास्ट बात तो अवधेश जी के साथ खत्म करना चाहिए हरियाणा के रिजल्ट पर तो कम से कम।
समय कांग्रेस का जो वातावरण लग सकती है।
आप चाह रहे हैं कुछ बोलें, फाइनल बताइए सर, हार जीत बताइए
हाँ बोले नहीं, मतलब कि उनसे एक दिशा मिलेगी ना।
नहीं, मेरा फाइनल एक कहना है कि नहीं नहीं, मेरा फाइनल उसमें यह कहना है कि भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं के अंदर धीरे धीरे यह समझ बनी है कि लोकसभा चुनाव में गलती हुई है, लड़ना है तो पार्टी के अंदर हम लड़ेंगे, लेकिन दूसरे सत्ता में ना आ जाएं, ये बचाना है, ये भाव वहां देखा गया है। दूसरा, दलितों में पिछड़ों में बदलाव आया है, जाट वर्सेस नन जाट की स्थिति वहां बनी है। yogi adityanath के जाने से जो हिंदुत्व के मुद्दे हैं वो सब सामने आए हैं और ये सारे कारक चुनाव
सर, नीचे रिजल्ट,
सर ऑपरेटिव पार्ट,
को निर्धारित करते हैं। अब इसके
अरे
ऑपरेटिव पार्ट क्या, ऑपरेटिव पार्ट क्या है?
परिणाम जो आएंगे वो हमारे सामने होंगे।
अंत में जो होता है ना जो।
कांग्रेस की सरकार बन रही है।
अब कहना कठिन है, पहले तो हम लोग कह रहे थे बन जाएगी।